जय माता की सब्तम अध्याय चल्व और मुंट का बर्द। बेलाल नंकी साड़ी पैने हाट में शंक का पात्र लिये हुए हैं। उनके बदन पर मदूं का हलका हलका प्रिवाव जान पड़ता है। और नलाट में बिंदी शोबा दे रही है। उनहें देख कर देख्टे में सत्परता से पकड़ने का अध्योग करने लगी। किसी ने धनुष्तान पिया, किसी ने दलवार समाली और कुछ लोगदेवी के पास आतर कड़े हो गये। तब अम्मिकानी उन शत्रों के पती बड़ा क्रोध किया। उस समय क्रोध के कारएं उ पहने नर्वंडों की माला से विभूशिती, उनके शरीर का मासूख गया था, केवल हट्डियों का धाचा था, जिससे वे अत्यन भेहन का जान पड़ती थी, उनका मुख बहुत विशान था, जी पलपलपाने के कारण, वे और भी डरावनी पृतीत होती थी, उनकी आंके वी सेत्यों की सेना पर तूट पड़ी और उन सब का वक्षर करने लगी, और उसके बास देवी, वे पाच रक्षपों, अंकुल धारी महा व्रतों, योद्धां और गंदा सही कितने ही हाथियों को एक हाथ से पकड़ कर मूह में डाल लिती थी, इसी प्रिकाल गोड़े रत और साथी के साथ रती सैनिकों को मूह में डाल कर वे बड़े भयानत रूप से चबा डालती थी, किसी का गला दबा देती, किसी को पैरों से कुचल देती, और किसी को छाती के धक्य से गिरा कर मा डालती, वे अस्रों के छोड़े हुए बड़े बड़े अस्त्त्त्त्त्त्त्त् और रोश में भड़कर उनको दातों से पीज डाती थी, काली ने पल्मान एवन दुरात मतेत्यों की वह सारी सेना रौन डाली, खा डाली और कितनों को मान वाया, कोई तलवात के घात उतारे गए, कोई खटक वाग से पीटे गए, और कितने ही असुर दातों के अगर वाग से कुछली जाकर मिर्टियों को प्रात हुए, इस प्रिकार देवी ने असुरों की उस सारी सीना कुछ हरों में माघिराया, यह देख चन और उन अतियंत भ्यान अकाली देवी की और दोरा तता महादैते मुन्न देवी अतियंत भ्यान करबानों की वर्षा से तता हजारों बा काली ने अतियंत रोश में भरकर बिकट अठास किया, उस समय उनके विक्राल बदन के पीतर कटिंता से देखे जा सकने वाल दातों की प्रवा से वे अतियंत उज्जल दिखाई देती थी, देवी ने बहुत बड़ी तलवार आतमे ले हम का उच्चानों करते हुए चन पर हावा बोल दिया और उसके केश पकर कर उसी तलवार से उसका मस्तर्स काई डाला, चंड को मारा गया देख मुंड भी देवी की और दोड़ा, अब देवी ने रोश में फड़कर उसे भी तलवार की धार से भायल करके प्रत्पी पर सुला दिया, महाप्राकरमी चंड और चंड और मुंड का मस्तर्स हाथ में ले चंड का के पार जाकर प्रचन अठ्वास करते हुए कहा देवी मैंने चंड और मुंड नामग दो इन्मा पश्वों को तुम्हें विट किया है, अब युदियग में तुम शुम और शुम स्वें भी बत करना, इसी कहते हैं वहां ल चंड के नाम से तुमारी ख्याती होगी, इस प्रकार शिरी मारकंडे पुराण में सार्वानिक मनवंतर की कथा के अंतागा देवी माहमें में चंड बुंड पत नामक सात्मा अध्यायक पूरा हुगा, वो रुजय माता दे